हेलो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया है कि हम लोग आज Pegion Pop-up Toaster की Unboxiing करने वाले हैं। मार्केट में बहुत सारे ब्रांड के Toaster अवेलेबल है, जिसमें फ़िलिप्स है, हैवेल्स है और भी डिफरेंट डिफरेंट तरह के ब्रांड है। तो मैंने सोचा कि Pegion का मंगा के देखते हैं, क्योंकि ब्रांड्स तो सिर्फ नाम के होते हैं और लोकल ब्रांड्स जो है वो काम के होते हैं। तो मेरा तो यही मानना है। तो इसकी Unboxiing हम लोग करेंगे और इसके देखेंगे कि ये कैसा काम करता है और मैं आपको फुल डिटेल्स बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। तो जैसा कि मैंने अमेज़ोन से इसको मंगवाया, आप देख पा रहे हैं इस पर स्टिकर लगा हुआ है अमेज़ोन का। अगर आपको ये Toaster परचेस करना है तो इसका लिंक मुझे आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। अमेज़ोन का लिंक भी मैं डाल दूंगा और फ्लिपकार्ट का लिंक भी मैं डाल दूंगा। तो ये मुझे पड़ा है अप्रॉक्सीमेटली तेरह सौ रुपये का। आप फ़िलिप्स का लेंगे तो वो अठारह सौ दो हज़ार के करीब पड़ेगा, पर काम एक ही है। टू स्लाइस का जो है वो Toaster आपको फ़िलिप्स में भी मिलेगा और इस ब्रांड का भी मिलेगा। आपको अगर पैसे सेव करने हैं तो आप दो दो हज़ार से बाईस सौ रुपये तक का फ़िलिप्स का है, तो डिफरेंस तो आपको पता चल ही जाएगा कितने का डिफरेंस है। तो इसके सबसे ऊपर हमें खोलने के बाद दिख रहा है वारंटी कार्ड है ये, और यूज़र मैनुअल है, दोनों एक ही में है। एक साल की वारंटी आती है इसके साथ आपको। तो जिसमें जो भी लिखा हुआ इंस्ट्रक्शंस है, क्या-क्या लिखा हुआ है इसमें, सब कैसे यूज़ करते हैं, इसके सारे यूसेज लिखे हुए हैं। तो इसको हम रखते हैं अभी साइड में और निकाल लेते हैं इसको। ये है बिल, बिल भी इसी के अंदर आया है, ठीक है। तो इसे खोल लिया जाए, देखें ब्लैक कलर का मंगाया है मैंने, तो ब्लैक कलर अच्छा लगता है। वैसे मेरे घर में जो किचन है उसमें सारे ब्लैक कलर के इक्विपमेंट्स है, माइक्रोवेव, फ्रिज सारे ब्लैक है, तो मैंने सोचा ये भी ब्लैक मंगा लेते हैं। तो ये खुल गया, ओके, बहुत शानदार। ब्लैक कलर का ऊपर है, मेटल की कोटिंग है, क्रोम कोटिंग है, वो भी मेटल ही एक्चुअली स्टील है वो, स्टेनलेस। तो ग्लॉसी लुक है इसका। साइड में एक बटन दिख रहा है लेवल सेट करने का कि कितना आपको रोस्ट करना है। ये वन टू सिक्स तक का लेवल है और साइड में कैंसिल का बटन है। आप सेट करने के बाद अगर आपको लगता है कि मेरा टोस्ट जल जा रहा है तो आप कैंसिल के बटन से उसको मैनुअली Pop-up कर सकते हैं। ये जो है स्लाइडर है, इससे आप ब्रेड डालने के बाद टेम्परेचर सेट करने के बाद इसको नीचे करते हैं तो रोस्ट होना शुरू हो जाता है। तो आ, देखते हैं अब क्या इसमें है। और नीचे की तरफ तो यहाँ पे आप वायर को इसमें रोल कर सकते हैं, इसके लिए जगह दी हुई है। तो और अंदर हीटर के तार दिए हुए हैं जिससे हीट होगा और रोस्ट होगा आपका ब्रेड। बहुत बड़े वेंट है, काफ़ी बड़े वेंट है, बड़े बड़े साइज़ के ब्रेड इसमें घुस जाते हैं। तो चलिए इसको हम लोग डाल के देखते हैं इसमें टोस्ट, और इसको टोस्ट को हम रोस्ट करेंगे अभी ब्रेड को। तो ये पहला डाल दिया हमने और अब डालेंगे दूसरा, ये डाल दिया। अब टेम्परेचर देखना पड़ेगा इसका, जो लेवल है टेम्परेचर का लेवल वो कितने पे सेट किया है हमने, वो एक बार देख लेते हैं। तो शायद शायद पहले ऑन करना पड़ेगा इसको, हाँ ऑन कर लिया। अब टेम्परेचर है फोर पे ही करते हैं, फोर पे ही बढ़िया रहेगा लग रहा है मेरे को। ठीक है, ओके। अब इसको मैंने प्रेस कर दिया तो ये लाल वाइट कलर का जो था वो लाल रेड हो गया है। तो इसका रोस्टिंग शुरू हो गया है ब्रेड का। देखते हैं कैसा कैसा निकलता है ये। ओके, टोस्ट पूरा रोस्ट होके निकला है, ब्रेड एकदम कड़क हो गया है, दिखने में ही लग रहा है। हाँ हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, एकदम क्रिस्पी हो चुका है। इसके ऊपर जैम लगा के खाने का मज़ा ही कुछ और है। दोनों ही पूरे एकदम क्रिस्पी लेवल फोर के है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताना, और नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.